Morning to all students, Shri Balaji academy में आपका स्वागत है। मैं सुभाष सर फिर आपके सामने टेंथ के मैथ के चैप्टर फाइव अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की एक छोटी सी वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज हम सम ऑफ एपीज़ के थ्योरेटिकली क्वेश्चंस करेंगे, मतलब इंग्लिश में कुछ लाइन लिखी होगी, उसको आपने समझ के पहले सीरीज़ बनानी है और उसका फिर सम आउट करना है, सम पता करना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन हमारे पास है, to find the sum of six hundred thirty six, how many terms of an A P should be taken. भी इस a.p. का सम इतना हो जाना चाहिए सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स, तो हमें कितनी जो है वो टर्म्स लेनी पड़ेगी इस a.p. की। सम दिया हुआ है, मतलब ए दिया हुआ है, पी हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो ये देखो ए दिया हुआ है नाइन, डी हम यहाँ से निकालेंगे तो ट्वेंटी फाइव माइनस सेवनटीन कितना हो गया एट, और एस एन दिया हुआ है सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स। अब एन निकालना है तो S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D, ये फार्मूला होता है एस एन का। तो यहाँ सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स कर दिया, N by two, two into A nine two जा eighteen, N minus one into D की जगह कितना लिख दिया एट, एट को एन से किया एट एन और एट वन जा एट, एटीन को एट से माइनस किया कितने रह गए टेन, और साथ में क्या आ गया एट एन। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे इस तरह से बन जाएगा। अब इस ट्वेल्व हंड्रेड ये जो एन के नीचे टू था इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर one thousand two hundred seventy two बन जाएगा। अब इस one thousand two hundred seventy two को उधर लेकर जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा। अब ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, उसको सॉल्व करने का हमारे पास पीछे फार्मूला था, ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, तो डिस्क्रिमिनेंट वाला फार्मूला लगाएंगे। तो वहाँ एक्स चलता था एक्स लिखते थे, अब एन में चल रहा है तो एन लिखेंगे। Minus B plus minus under the root of B square minus four A C by two A. इस फार्मूले में वैल्यू पुटअप करेंगे तो बी यहाँ से माइनस टेन हो गया, प्लस माइनस बी स्क्वायर फिर हंड्रेड हो गया, माइनस फोर ए सी करेंगे तो एक माइनस आगे चल रहा है, एक माइनस सी के साथ, तो माइनस माइनस प्लस और फोर ए सी का रिजल्ट ये आएगा, टू इंटू ए की जगह एट। अब इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो टू हंड्रेड टू होगा, टू हंड्रेड टू में से टेन गए, वन हंड्रेड नाइन्टी टू, उसको सिक्सटीन से डिवाइड किया, कितनी टर्म्स आ गई ट्वेल्व। इसका मतलब इस a.p. की कितनी टर्म्स लेनी पड़ेगी हमें, ट्वेल्व टर्म्स लेनी पड़ेगी। इसी तरह से कोई और क्वेश्चन आ जाता है, जैसे find the sum of first fifteen multiple of eight, eight के पहले पंद्रह मल्टीपल का सम फाइंड आउट करना है। तो इस तरह से एट सिक्सटीन ट्वेंटी फोर, ये एट का मल्टीपल हो गया, इसको कहाँ तक लेके जाना है फिफ्टीन टर्म्स तक। इसका मतलब एन सॉरी एन आपका कितना हुआ? फिफ्टीन। ए कितना दिया हुआ है? एट। डी यहाँ से कितना आ गया? एट। अब डी भी एट है, ए भी एट है, एन भी दिया हुआ है, तो N by two into two A plus N minus one into D. यहाँ एन की जगह fifteen by two, two A की जगह एट, फिफ्टीन माइनस वन कितना हो गया? फोर्टीन, और डी की जगह कितना लिखा? एट। फोर्टीन को एट से मल्टीप्लाई किया वन हंड्रेड ट्वेल्व, और एट टू जा कितना हो गया? सिक्सटीन, और बार फिफ्टीन बाई टू चल रहा है। अब one hundred twelve into sixteen one twenty eight plus करेंगे सॉरी, तो वन ट्वेंटी एट और फिफ्टीन बाई टू। अब टू को इससे कैंसिल आउट किया सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन हंड्रेड कितना आ गया? सिक्सटी। इसी तरह से कोई और भी सम दे सकते हैं। Find the sum of odd number. Odd number का सम फाइंड आउट करना है किन के बीच में? जीरो और फिफ्टी के बीच में। तो जीरो और फिफ्टी के बीच में ओड नंबर कौन से होते हैं अभी? तो जीरो के बाद में वन, फिर थ्री होता है, फिर फाइव होता है, इस तरह से करते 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 फिफ्टी से पहले बिटवीन का मतलब क्या होता है? इस बिटवीन का मतलब होता है जीरो से आगे और फिफ्टी से पहले। तो जीरो से आगे वन होता है और फिफ्टी से पहले ओड नंबर क्या होता है? फोर्टी नाइन। अब इसमें देखेंगे तो ए हमारे पास जो है वो वन है, डी इसमें से निकालेंगे तो थ्री में से वन गए टू हो गया, एल लास्ट टर्म कितनी है? फोर्टी नाइन। तो पहले तो एल वाला फार्मूला लगाएंगे, L is equal to A plus N minus one into D. Forty nine A की जगह one, N minus one into D की जगह टू। अब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो इस वन को उधर लेके गए माइनस वन हो गया, फोर्टी एट बच जाएगा, ये माइनस टू और टू को एन से किया टू एन, माइनस टू को उधर लेके गए plus two, forty eight plus two कितना हो गया? फिफ्टी। फिफ्टी को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया? ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब इसमें कितनी टर्म्स हैं सारी? ट्वेंटी फाइव है। अब हमने सम निकालना है, तो सम निकालने का formula S N is equal to N by two A plus L. L क्यों लिया? क्योंकि लास्ट टर्म दी हुई है। तो N by two twenty five by two, one A अपना वन है और डी कितना, एल कितना हमारा? फोर्टी नाइन। अब फोर्टी नाइन में से वन करेंगे तो ऐड करेंगे तो फिफ्टी हो गया, इससे इससे कैंसिल करेंगे ट्वेंटी फाइव हो गया, ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से किया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ये इसका क्या आ गया? सम। तो इस तरह के कुछ क्वेश्चन थ्योरेटिकली भी आपको पेपर में आ सकते हैं और आते भी है, खास करके सीबीएसई और टेंथ की बोर्ड की क्लास के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ भी ये जो theoretical सम मैंने आपको समझाने की कोशिश की है ये समझ में आए होंगे और आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। जिन बच्चों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। और इसी के साथ ही आज की वीडियो समाप्त होती है। सभी को good morning, have a nice day, stay safe, stay home.